Keth se Pet tak विचारधारा के साथ, जो कि हमारे साथ सबके साथ जुड़ा हुआ, इससे हम किसानों के साथ जुड़ जाते हैं। तो हम चाहते हैं किसानों के साथ एक खूबसूरत मीटिंग करने का, जैसे देवेंद्र बल्हारा जी ने आपको बताया कि हमारी समस्याएं क्या हैं। अब षड्यंत्र के अंदर हमारा फसल और हमारे नस्ल, ये दोनों किस प्रकार से बर्बाद किए जाने के लिए सभी प्रकार के कार्यक्रम तैयार हो चुके हैं। और इसमें हमें जो स्वास्थ्य में काम करते हैं और जो खेत में काम करते हैं, उन्हें मिलकर काम करना जरूरी है, नहीं तो हमारा सब कुछ किसी और के हाथ में के गुल में बिक जाएगा और हम गुलाम हो जाएंगे। इसलिए हमने तीन सेशंस तैयार किए हैं सॉल्यूशन या कहते हैं आपके समस्याओं का समाधान के रूप में। पहला जो है हमारी ज़मीन, हमारी ज़मीन को उर्वरक बनाने के लिए <clears throat> आ, हमारे एक इंजीनियर साहब हैं आईआईटीएन अजित परब जी, वो हमें बताएंगे कि किस प्रकार से उन्होंने ऐसे टेक्नोलॉजी डेवलप की है जिसमें हर प्रकार के जीव जिनके पास अतड़ियाँ हैं उनके मल और मूत्र से हमारी ज़मीन को उर्वरक बनाया कैसे जाए, किन जीवाणुओं का इस्तेमाल करके यह किया जा सकता है। दूसरा हम ये सीखेंगे, दूसरे विशेषज्ञ जो हैं वो जैविक खेती करते हैं, मल्टी लेयर मतलब कई परतों में जैविक खेती करके काफ़ी मुनाफा कमाने के लिए हमें सिखाते हैं, वो हैं अशोक आकाश चौरसिया। और तीसरी जो चीज़ हम सीखेंगे वो है पानी। पानी कैसा भी प्रदूषित क्यों ना मिले हमें, चाहे वो कारखानों से निकले वाला प्रदूषण क्यों ना हो, उसको जीवाणुओं से और पेड़ पौधों से किस प्रकार से शुद्ध किया जाए और फिर से हमारे खेतों में इस्तेमाल किया जाए, इसका तरीका बताने के लिए सृष्टि सृष्टि इको रिसर्च इंस्टीट्यूट की डॉक्टर साइली जोशी हमसे बात करेंगी। ये तीनों किसकी बात सुनने के लिए आप जरूर आइएगा, क्योंकि Keth se Pet tak ये जो विचार है वो हमारे स्वास्थ्य का निर्णय करती है। हमारा स्वास्थ्य एक संकेत है किस चीज़ का, हमारा व्यवहार हमारी ज़मीन के साथ, हमारे पर्यावरण के साथ में। तो यहाँ किसान और हमारे डॉक्टर्स दोनों मिलकर एक अनोखा प्रोजेक्ट पूरे देश भर में कर सकते हैं और हम बनेंगे डॉक्टर किसान। तो जरूर आइएगा डॉक्टर देवेंद्र बल्हारा के साथ में, और मैं बात करूंगी कि किस प्रकार से हमारे रोग जो होते हैं, विष हमारे शरीर में प्रवेश करता है, उनके अणुओं को हम बाहर कैसे निकालें और कौन-कौन से विष है, यहाँ तक कि जो टीके से घुसा हुआ विष है उसको निकालने की विधियाँ क्या होती हैं और किस प्रकार से हम अपने आप को बचा सकते हैं। जरूर आइएगा। धन्यवाद, नमस्कार।